सबी प्यारे साथियों, मैं सबसे पहले जनता जनार्दन के सामने नत्मस्तक हूँ जनता जनार्दन का आशिरवात अभीभूत करने वाला है स्रिवान जेपी नडड़ाजी के नेत्रुतों में भारतिय जनता पार्टी के कारकरताओं ने जो परिश्रम किया है उसकी खुश्बू आज हम चारों तरफ अनुभव कर रहे हैं जहां भारतिय जनता पार्टी प्रत्यक्षन नहीं जीती वहां भाजपा का वोट शेर भाजपा के प्रति ने का साक्षी है मैं गुजरात और हिमाचल और दिल्ली और जनता का बहुत मिनमर भाव से आभार व्यक्त करता हूं भाजपा के प्रति ये इसने देश के अलग-अलग राज्यों के उपचनाओं में भी दिख रहा है यूपी के रामपूर में भाजपा को जीत हासिल हुई है बिहार के उपचनाओं में भाजपा का प्रदर्शन आने वाले दिनों का स्पस्ट संकेत कर रहा है मैं आज चुनाओं आयोक का भी अभिनंदन करता हूँ उनका आभार व्यक्त करता हूँ और ये चुनाओं के दर्म्यान एक बहुत बड़ी बात जिसकी चर्चा होनी चाहिए थी जहां तक मेरी जानकारी है एक भी पोलिंग भूथ में री पोलिंग करवाने की नौबत नहीं आई है मतलब की सूख और शांति पर नुरुप से लोग तंत्र की भावनावों को पूरी तरह लेटर इंस्पिरिट में स्विकार करते हुए मतदाताओं ने लोग तंत्र के उत्त्सव को बहुत बड़ी ताकत दी है और इसके लिए भी चुनाव आयोक अभिनंदन का आधिकारी है इस चुनाव में हिस्सा लेने वाले हर राजनितिक कहरकरता को हर दल को भी मैं साधुवाद देता हूँ साथ क्यों आज मैं हिमाचल के हर मतदाता का भी बहुत बहुत आभारी हूँ जैसे अभी नड़ला जी बता रहे थे हिमाचल के चुनाव में एक प्रतिशत से भी कम अंतर से ये हर जित का फैसला हुआ है एक परसंट से भी कम इतना कम अंतर से हिमाचल में कभी नतीजे नहीं आए हैं हिमाचल में हर पांच वर्स में सरकारे बढ़ली है लेकिन हर में जब बढ़ला हुआ है कभी पांच प्रतिशत, कभी छे प्रतिशत, कभी साथ प्रतिशत जीतने वाले और हार वाले के बीच में इंतर रहा है इस बार एक प्रतिशत से भी कम इसका मतलब है कि जनता ने भी भारतिय जनता पार्टी को विज़ाय बनाने के लिए बर्षब प्रयास किया है मैं हिमाचल की जनता को आस्वस्त करता हूँ कि भाजपा भले ही एक प्रतिशत से पीछे रह गई लेकिन विकास के लिए हमारी प्रतिवद्दता शत प्रतिशत रहेगी कि भाजब बढू़ प्रतिशत से प्रतिशत रहे हैं झाल को आस्वस्त की जनता प्रतिशत रहे हैं